जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel R one GK study में। इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों के बारे में। किसी भी एग्जाम की आप तैयारी करें, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। यदि हमारे चैनल पहली बार हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह का वीडियो लाता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका सबसे पहला प्रश्न होगा क्वेश्चन नंबर एक कि भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है। सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इसका राइट आंसर होगा आपको ऑप्शन नंबर सी वाला, हीराकुंड बांध भारत का सबसे लंबा बांध है। नेक्स्ट हो जाएगा आपको क्वेश्चन नंबर दो, भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय कब स्थापित हुआ था। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऐसे प्रश्न आपको बार बार पूछे जाते हैं। भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना आपको उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। फ्रेंड्स याद रखेंगे उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय आपको स्थापित किया गया था। नेक्स्ट ओर बढ़ेंगे, नेक्स्ट हो जाएगा आपको क्वेश्चन नंबर तीन, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी। जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली आपको पहली भारतीय महिला है बचेंद्री पाल, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। बचेंद्री पाल माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला है। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर चार, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन बनी थी। जो भारत की पहली महिला राज्यपाल बनी आपको सरोजिनी नायडू, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। सरोजिनी नायडू भारत की पहली महिला राज्यपाल बनी है। नेक्स्ट हो जाएगा आपको क्वेश्चन नंबर पाँच, सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी। सर्वोच्च न्यायालय में आपको प्रथम महिला न्यायाधीश है आपको M Fatima Beevi, option C इसका राइट आंसर होगा। फ्रेंड्स याद रखेंगे एम फातिमा बीबी सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश थी। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर छः, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन बने थे। जो स्वतंत्र भारत के आपको प्रथम गवर्नर जनरल बनाए गए थे लॉर्ड माउंटबेटन को, याद रखेंगे लॉर्ड माउंटबेटन को स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल आपको बनाया गया था। नेक्स्ट हो जाएगा आपको क्वेश्चन नंबर सात, जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कब बने थे। बीबीआई प्रश्न है आपको, जो जवाहरलाल नेहरू ये भारत के प्रथम प्रधानमंत्री हैं, कब बने थे। तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री आपको बने थे। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर आठ, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन है। बीबीआई प्रश्न है, जो प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री हैं आपको राकेश शर्मा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। फ्रेंड्स याद रखेंगे प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री आपको राकेश शर्मा है। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर नौ, भारत का अंग्रेजी नाम इंडिया की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है। आपको ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत का अंग्रेजी नाम जो इंडिया है उसकी उत्पत्ति आपको किस शब्द से हुई है। तो सिंधु शब्द से हुई है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। सिंधु शब्द से आपको भारत के अंग्रेजी नाम इंडिया की उत्पत्ति हुई है। नेक्स्ट ओर बढ़ेंगे, नेक्स्ट हो जाएगा आपको क्वेश्चन नंबर दस, कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की क्या मानी जाती है। आपको कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की क्या मानी जाती है, तो रीढ़ मानी जाती है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। आपको रीढ़ कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की मानी जाती है। तो सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। यदि हमारे चैनल पहली बार हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए।
नेक्स्ट ओर बढ़ेंगे, नेक्स्ट हो जाएगा आपको क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य आपको सिक्किम है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, सिक्किम आपको भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला आपको ये राज्य है। नेक्स्ट ओर बढ़ेंगे, नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर बारह, भारत की केंद्र सरकार की प्रथम महिला मंत्री कौन है? जो भारत की केंद्र सरकार की प्रथम महिला मंत्री हैं आपको ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, राजकुमारी अमृत कौर। भारत केंद्र की भारत सरकार की जो आपको प्रथम महिला मंत्री हैं आपको राजकुमारी अमृत कौर। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर तेरह, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? जो भारत की सबसे लंबी नदी है आपको गंगा नदी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, गंगा नदी भारत की आपको सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत का प्रथम कागज रहित समाचार पत्र कौन सा है? बीबीआई आपको जो भारत का प्रथम कागज रहित समाचार पत्र है वो कौन सा है? तो याद रखेंगे ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, द न्यूज़ टुडे आपको भारत का प्रथम कागज रहित समाचार पत्र है। इस प्रश्न को आप नोट कर सकते हैं। यदि किसी वीडियो का पीडीएफ चाहते हो हमारे टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़िएगा। नेक्स्ट और बढ़ेंगे, नेक्स्ट हो जाएगा आपको क्वेश्चन नंबर पंद्रह, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्त प्रथम भारतीय न्यायाधीश हैं। आपको अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में जो प्रथम आपको नियुक्त हुए थे न्यायाधीश वो doctor Nagendra Singh. Option A इसका राइट आंसर होगा, याद रखेंगे इस प्रश्न को। नेक्स्ट ओर बढ़ेंगे, नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर सोलह, प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन है? जो प्रथम महिला आपको लोकसभा की अध्यक्ष बनी थी वो मीरा कुमार। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, मीरा कुमार आपको प्रथम महिला लोकसभा की अध्यक्ष बनी थी। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर सत्रह, भौतिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन है? जिन्हें भौतिक विज्ञान में आपको नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था वो सी वी रमन है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, भौतिक विज्ञान में आपको नोबेल पुरस्कार पाने वाले सी वी रमन है। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन है? जिन्हें अर्थशास्त्र में आपको नोबेल पुरस्कार मिला था वो कौन है? तो अमर्त्य सेन। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र के लिए आपको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, जो प्रथम भारतीय थे। इस प्रश्न को आप नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर उन्नीस, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का गहरा केसरिया रंग क्या दर्शाता है? जो आपको ध्वज में गहरा केसरिया रंग होता है वो क्या दर्शाता है? तो ताकत और साहस को दर्शाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, ताकत और साहस को दर्शाता है गहरा केसरिया रंग जो आपको राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में लगा हुआ होता है। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर बीस, भारत के निम्न में से किस राज्य में पुरुषों की संख्या स्त्रियों से कम है? आपको किस राज्य में पुरुषों की संख्या से आपको स्त्री की संख्या आपको कम है? तो केरल राज्य में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। फ्रेंड्स याद रखेंगे इंपॉर्टेंट है, किस राज्य में पुरुषों की संख्या से आपको स्त्रियों की संख्या कम है तो वो केरल राज्य है। सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। यदि किसी वीडियो का पीडीएफ चाहते हो हमारे टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़िएगा। यदि हमारे चैनल पहली बार है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट ओर बढ़ेंगे, नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर इक्कीस, भारत में सबसे ऊंचा बांध भकड़ा बांध किस नदी पर बना है? वेरी इंपॉर्टेंट है, जो भारत में सबसे ऊंचा बांध है वो भकरा बांध आपको किस नदी पर बना हुआ है? तो सतलज नदी पर। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, सतलज नदी पर आपको भारत का सबसे ऊंचा बांध भकड़ा बांध आपको बना हुआ है।
नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर 22, भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी कहाँ पर स्थित है? जो भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी है वो आपको कहाँ पर स्थित है? तो जमशेदपुर में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। ऐसे प्रश्न आपको एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, याद रखेंगे जमशेदपुर में भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी आपको स्थित है। नेक्स्ट ईयर बढ़ेंगे, नेक्स्ट हो जाएगा आपको क्वेश्चन नंबर 23, भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहलाता है? भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जो आपको शक्कर का कटोरा कहलाता है? तो याद रखेंगे उत्तर प्रदेश। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। उत्तर प्रदेश राज्य को शक्कर का कटोरा कहा जाता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपको, शक्कर का, शक्कर का कटोरा आपको किस राज्य को कहा जाता है? तो याद रखेंगे उत्तर प्रदेश राज्य को आपको शक्कर का कटोरा कहा जाता है। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर 24, वह नदी घाटी जिसे भारत का रूर के नाम से जाना जाता है। इंपॉर्टेंट इस प्रश्न को आप नोट कर सकते हैं। वो नदी घाटी जिसे भारत का रूर के नाम से जाना जाता है वो कौन सा नदी घाटी है? तो दामोदर। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। दामोदर नदी घाटी को आपको भारत का रूर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर 25, भारत में किस राज्य को भारत का खदान भंडार के रूप में जाना जाता है? किस राज्य को? इंपॉर्टेंट प्रश्न, इस प्रश्न को आप नोट कर सकते हैं। किस राज्य को खदान भंडार के रूप में आपको जाना जाता है? तो ऑप्शन बी होगा इसका राइट आंसर। याद रखेंगे पंजाब राज्य को भारत का खदान भंडार के रूप में आपको जाना जाता है, पंजाब राज्य को। इंपॉर्टेंट है, तो सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट थे एग्जाम से रिलेटेड। तो हम ऐसा वीडियो आपको पसंद आई, वीडियो पसंद है वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। यदि हमारे चैनल पहली बार हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। यदि किसी भी वीडियो को आप पीडीएफ चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़िएगा, जो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।